हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका वीकेंड क्लास चैनल में और आज हम लोग बात करेंगे 1857 का जो यह विद्रो था तो यह विफल क्यों रहा है तो इसका सबसे पहला और मुख्य कारण था बहादुर शाह जफर का जो है नितित के नितित के रूप में बहादुर शाह जफर का जो चुनावत था यह इस आंदूलन के विफल रहने का सबसे बड़ा कारण बना क्यों? क्योंकि नहीं वो एक मजबूत राजनीतिक नेदित सुद्धे पाये और उनकी जो यह कमजोर परस्नाल्टी थी जो स्वतंत्रा सेनानी उस वक्त के थे जिनोंने विद्रो में बर्चड कर हिस्था लिया उनका भी उन्होंने उस्साह वर्धन नहीं किया बलकि डिमरलाइज ही किया तो और सबसे बड़ी बात जो यह केंद्रिन नित्रित्त था बाहदुर जाफर कहां पर थे दिल्ली दिल्ली ही जो है नर्व सेंटर थी है अब समझ लीजे जो शरीर का नर्वस सिस्टम है अगर वही सही नहीं रहेगा तो शरीर कैसे कान चलेगा यही हाल इस रिवोल्ड के साथ हुआ बाहदुर शाफर जो है इस रिवोल्ड के शरीर रूपी उसको नर्वस सिस्टम के हट थे लेकिन वही सबसे कमजोर कड़ी थे तो जब नर्वस सिस्टम के जो सबसे कमजोर कड़ी है जो यानि की बाहदुर शाफर वही कमजोर है तो विफल होना पहले से ही तैमान चाहिए अब इसके बाद हम लोग आते हैं अगले कारण पर है अगला कारण है लैक ओफ आल इंडिया विनियर मतलब यह जो रिवोल्ट था यह पूरी तरीके से भारत में नहीं फैला इस कम से कम इसमें इस्टर्न इंडिया पस्चमी भारत और दठनी भारत इसने बिलकुल नहीं भाग लिया यह मुख्यता केंद्रित कहां था जो केंद्री हिस्सा था बिहार बेंगाल का जो पूर्वी हिस्सा था फिर आज का जो उत्तरप्रदेश है इसमें यह ज्यादा केंद्रित था तो बाकी जो हिस्से थे इन्होंने इसमें इस्सा नहीं लिया चुकि लिमिटेड टेरिटोरियल इस्प्रेड था जिसका जो टेरिटोरियल इस्प्रेड है यह बहुत कम था और इसका कारण भी था कि जो यह जो इस्टरन इलाके थे जो मुख्यता ट्राइवल थे इसके अलावा वेस्टरन इलाके थे जो साउत इलाके थे जहां पे कुछ अप्राइजिंग पहले भी हुई थी जहां पे कुछ रिवोल्ट पहले हुए थे विद्डरो अंग्रेजों के खिलाफ उनकों कि इन जो तीन जगहों के लोग थे इन्होंने इस रिवोल्ट में जो है विद्रोहियों का सथ नहीं दिया जो की एक और बहुत ही प्रमुख रीदन बना इस सफल अंदुलन के विफल रहने का अब इसके अलावा जो तीसरा कारण और एक मुख्य कारण था इसमें सभी क्लासे जो हैं वो सभी वर्ग जो हैं इन्होंने हिस्सा नहीं लिया इसका कारण क्या था सबसे पहली बाद जो लैंडलॉड्स थे जो जमीदार थे इन्होंने सबसे पहले इस विद्रोह में हिस्सा लिया लेकिन जो अंग्रेजी हकूमत थी उन्होंने ये वादा कि कि 1857 की इस जो विड्रो था इसके बाद इसको यह जब कुछल दिया जाएगा तो इनको जो है इनकी जो जमीने इन-से ले ली गए थी और सावकारों के कुछल dudas इनकी जो जमीने ले ली गई थी वो इनको वापस कर दी जाएंगी तो जब ये प्रामिस उनको कर दिया गया जब इन्हें ये चीज का दे दी गई तसली तो इन्होंने विद्रों से हाथ खींच लिए तो एक जो सपोर्ड था जो रसत की सप्लाई थी ये सारी चीज़े कट ग अलावा ये जो सहुकार थे उनके साथ सुतंता ये जो सेनानियों ने अच्छा बरताव नहीं किया था तो ये जो है एक तरीके से ब्रिटिश एजेंट के रूप में इन्होंने काम किया इसके अलावा जो पढ़ा लिखा वार्ग था उसने इस रिवोल्ड को देखा कि ये जो रिवोल्ड है ये जो सतंता रंग्राम है ये जो है एक तरीके सामंती व्यवस्था को फिर से स्थापित करना चाहता है क्यों क्यों सामंती व्यवस्था स्थापित करना चाहता है क्योंकि मैक्सिमम जो थे इसमें कौन हिस्सा ले रहे थे जमीदार ले रहे थे वोई Kendrick कोई हित नहीं था तो इन्होंने देखा कि एक तो ये चीज थी दूसरी जैसे सती सिस्टम के अगेंस्ट में ये इन में से कई लीडर ऐसे थे जो सती सिस्टम के अगेंस्ट में थे तो इन्हें देखा कि जो हम लोग सुधार करना चाहरा हैं उसका तो ये विरोत कर र ये शाशक जो थे शाशक वर वो उन्होंने अंग्रेजों के प्रति अपनी जो है लायल्टी वो कायम रखी है जैसे कि ग्वालियर के सिंधिया जहां पर जिन से रानी लक्ष्मी बाई ने मनत भी मांगी थी लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया था और जा करके आग्रा में च फिलकर थे इन्होंने भी सुतन्ता संग्राम से नाइनियों कोई समर्थन नही बीए विद्रोहियों को इन्होंने कोई समर्थन नही दिया जितने भी सिक्ध्या जो चीफटेंस हुआ करते थे जो कि अपने-पने कबीले के प्रम कुआ करते थे जैसे पट्याला के सिंध के अंबाला के यह सभी ने विद्रोहियों का साथ नहीं दिया अपे इसके अलावा कश्मीर के जो महरारा जा थे नहीं ने भी अंग्रेजों का साथ दिया तो आप एक तरीके से इसको सार्ग के रूप में सारगर्वित तरीके से इस तरीके से भी देख सकते हैं कि जो पूरा का पूरा रिवोल्ट है, ये भारत का मात्र एक बटे चार एरिया कवर करता था, अगर एरिया वाइस देखिए तो एक बटे चार और अगर पॉपुलेशन को देखिए तो मात्र एक बटे दस पॉपुलेशन को ये कवर करता था, जो कि इसके विफल लेने का एक बहुत बड़ा और मुख के कारण था अब हम लोग अगले कारण की विवेशना करते हैं तो एक आप जब कोई भी युद्ध लड़ने जाते हैं तो सबसे पहली चीज है कि आपके पास हथियार जो है वो बहुत ही आधुनिक होने चाहिए तो मतलब आयुद और अस्त्र दोनों से ही जो भारतिय सैनिक थे जो विद्ध्रोही थे वो अंग्रेजों के सामने कुछ नहीं ठहरते थे भारतिय सैनिकों के पास क्या था भाला बर्ची तलवार वो इस से लड़ते थे इसके अलाबा बहुत कम लोगों के पास दोनाली बंदूख थी तो इससे वो अंग्रेजी हकुमत का सामना नहीं कर पाया खासकर इस इंडिया कंपनी जिसके पास लेटिस्ट बंदूखें थी उनके पास एंफिल्ड राइफल्स थे तो जिनकी सायता से वो बड़े आराम से भारतिय सैनिकों को दूर से ही उनका सफाया करते गए तो सिर्फ बहादुरी से ही हर चीज संभव नहीं है ये भी एक बहुत बड़ा कारा था योकि इनके पास बहतर आम एमुनेशन से इन्होंने भारतिय सैनिकों को हरा दिया ये एक कारा था अब इसके बाद एक बहुत बहुत बड़ा कारा आता है कि आपकी सेना का कमांडर कैसा है ये भी एक बहुत बड़ा खारान होता है किसी भी सेना के जीतने या हारने का अब रानी लक्ष्मी भाई नाना साहिब कुवार सिंग ये तीनों ही और इसके अलावा जो अन्य भारतिय थे जैसे टांटिया टोपे ये जो फैदाबाद में मौलवी एहमद उल्ला ने जो किया था नेतित्व ये सभी लोग सैंज नेतित्व को बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने हैंडल नहीं कर पाया है जबकि अंग्रेजों के पास बहुत अच्छे जनरल हुआ करते थे ये एक्सिलेंट जनरल्स जैसे कि जॉन निकल्सन, कॉलिन केंपबल, हेंड़ी हेवलोग, जेम्स आउटन जिन्होंने नंबर कम होते हुए भी कुल सैनिकों की संख्या कम होते हुए भी बड़े आराम से अच्छी स्ट्राटेजी बनाई और भारतिय जो ये लीडर्स थे लक्षणी भाई, नाना साहिब, कुवर सिंग और ऐसे कई जो लीडर्स उनको बड़े आराम से परास्त कर दिया चुकि इनके पास जो सुपीरियर कमांडिंग स्किल्स थी निर्थित्व इनके पास बहुत अच्छा था इसके अलावा जो है जो इनके हार का एक और कारणा था वह है कम्मुनिकेशन इसकिल्स जो भारतिय सैनिक थे इनके बीच में तालमेल का बहुत अभाव था जो कि इनके पास दूर संचार की से विदाय उपलब्द नहीं थी तो कौन कहा लड़ रहा है इसके बीच में और किसको किस चीज की कितनी आवशकता है ये कहां पर कितनी आवशकता है सन्नेबल की इसकी सूचना उन्हें प्राप्त नहीं हो पाती थी कि फोरी जो सूचना होनी चाहिए फोज को नाई प्राप्त पाती थी वहीं अंग्रेशों के पास उस वक्त जो है टालीग्राफ का जो है un carried में पास संचार विवस्ता थी तो मिनितों में वह चीजों को उननें क्या चीज चाहिए क्या चीज नहीं चाहिए इससे यह चीज प्राप्त हो जाती थी इस चीज की सूशनाय जो है किस रसत की सप्लाइज चाहिए कहां पे बंदूखें कमना है कहां पे अमनिशन करना है तो क्या समगरी हर चीज युद्र रिलेटेड जो भी चीज थी सब कुछ अंगरेजम को बड़े इसके साथ है कि एक विचारधारा जो कि सभी को समान रूप से प्रभाविक करें वह जो है इन सैनिकों में नहीं थी लैक ओफ कोहरेंट आइडियालिजी समान राजनीतिक विचारधारा भी नहीं थी इसके अलावा ये जो सैनि विद्डरो अगर सक्सेस्फुल हो जाता है इसका सुसाइटी पर क्या असर पड़ेगा इसका भी कोई इन्हें अंदाजा नहीं था और सबसे बड़ी बात इसके अंसक्सेस्फुल होने की थी कि क्यों ये असफ़ल हुआ क्योंकि लोगों की ये परसनल ग्रिवांस पर था ये सारे कारण थे और जोकि बहुत ही व्यक्तिगत थे तो जब व्यक्तिगत कारण थे तो ये सारे जो रिजन्स थे एक मुख्य सबका कारण एक नहीं था अलग-अलग कारणों से लड़े दुश्मन एक था कारण वीभिनने थे तो जब तक कारण भी एक होने ही हम गई तो दुशमन को पराजित करना मुश्किल होता है तो ये एक बहुत बड़ा कारण था जिसकी उजया से भी जो है बहुत ज़्जाढा संक्या बल होने के बाउजूद और बहुत बहादुरी से लड़ने के बहुत जूर जो है भारतिय सेनिक जो है भारतिय विद्रोही वो हार गए 1857 का 243 सग्राम लेकिन अंग्रेजों को एक सीख तो मिल गई कि भारत में अब लोगों को दबाना इतना असान नहीं है दूसरे भारतियों को भी जो है सबसे पहली बार एक नेशन के रूप में एक रास्टर का जो है रास्टरवाज जो है उसकी भार्णा भारतियों में जगी उसके अलावा रेलिजिस डिफरेंस थे ये सारे मिट गए मुगल समराट को अगर राजय बनाए गया इसका मतलब कि सारे लोगों की जो आस्था ती सारे जो लीडर्स इनमें जो पार्टिसिपेट किये थे इन्होंने माना कि जो भारती शाशक है वो मुगल है बिना उसमें धर्म और जादी के बेदवाओं के इन्होंने दिल्ली के शाशक को शाशक माना पूरे भारत का शाशक माना और अपने को उनके अधीन माना बाकी हम लोग जो है क्यों इस तक क्या समाज पर प्रभाव पढ़ा और लोगों ने इसको किस परद्रिश्य में देंगे देखिएगा जरूर लाइक जरूर करिएगा धन्यवाद